ये लोग चाहते हैं कि डिली की शिक्षा करानती खतम हो जाए उसे खतम नहीं होने देंगे इन्होंने जूटे सच्चे आरोप लगाके फर्जी मुकदमे करके इतने अच्छे आदमी को इन्होंने इतने महीनों से जेल में डाला हुआ है उनको मनी सिसोदिया को जेल में इसने जेल डाला हुआ है कि वो अच्छे स्कूल बना रहा है बच्चों को अच्छे पढ़ाई दे रहा है अगर मनी सिसोदियाजी शिक्षा पर आपके लिए काम नहीं करते उनको जेल नहीं होती है हम अब पूरे दिली के अंदर सारे पेरेंट्स को फीड़बैक के लिए लिए आपके इसाब से और क्या क्या कर सकते हैं हम स्कूल को अच्छा करने के लिए आप लोगों से हम सुझाओं मांगेगे और उन सारे सुझाओं के बेसिस पे हम उसको और इंप्रूव करने की कोशिश करेंगे आज मनीज जी की बड़ी याद आ रही है यह उनका सपना था यह लोग चाहते हैं कि डिली की शिक्षा करांती खतम हो जाए उसे खतम नहीं होने देंगे कि मनीज जी ने इसकी शुरुवात की थी उनका सपना था कि हर बच्चे को अच्छी से अच्छी श्ख्या मिलने चाहिए इन्होंने जूटे सच्चे आरोप लगा के फर्जी मुकदमे करके इतने अच्छे आदमी को इन्होंने इतने महीनों से जेल में डाला हुआ है उनको लगा कि उनको जेल में क्यों डाला हुआ है देश में इतने बड़े बड़े डाकू गूम रहे हैं उनको नहीं पकड़ते हैं उनको मनी सिसोधिया को जेल में इसमें डाला हुआ है कि वो अच्छे स्कूल बना रहा है बच्चों को अच्छी पढ़ाई दे रहा है अगर आज मनी सिसोधिया अच्छी पढ़ाई नहीं दे रहा हुता है अच्छे स्कूल नहीं बना रहा हुता है उसको जेल में नहीं बेच उनको तकलीफ हो रही है कि इस तरह से अच्छ अच्छ स्कूल बन रहे हैं, आम आदमी पार्टी का पर चार हो रहा है, चार ओ तरफ मैं जहां भी जाता हूं, पूरे देश के अंदर सब एक ही बात करते हैं, कि जिस स्कूल बड़े अच्छ बन गए दिल्ली के, स्कूल बड़ के बच्छों को अच्छी शिक्षा मिलने लग गई, इसलिए इनको तकलीफ हो रही है, अगर मनीज सोधियाजी शिक्षा पर आपके लिए काम नहीं करते हैं, उनको जेल नहीं होती, तो हमें उनके सपने पूरे करने हैं, उनके काम को नहीं रुकने देना, बड़ी जल्दी वो बहार आएंगे, मुझे पूरी उमीद है, सच्चाई कभी हार नहीं सकती, भगवान साथ देता है, जो लोग सच पे चलते हैं, उनका भगवान साथ देता है, वो जल्दी बहार आएंगे, और इस यातरा को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन जब तक वो अंदर है, हमें और दुगनी स्पीड से शिक्षा के क्षेत्र में काम करना है, और बच्चों को अच्छी से अच्छी शिक्षा देनी है,